जै श्री डाधे दोस्तों मैं एस्ट्रो लोजर मीलू चौधरी केपी की बाणी चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ रोजाना राशिफद से सम्मंदे सभी परकार की जानकारी बानी के लिए हमारे चैनल केपी के बाणी को ज़रूर सब्सक्राइब करें जरूर बताएं मैं आपको परिशाने से दूर होने के उपाए जरूर बताऊंगी राशिफद की पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंतक जरूर देखें आज दिन है शुकरवार तारीक है तीन अप्रेल और आज दशेरा है यह पर्व बुराई पर अच्छाई असत्य पर सत्य की जीत का प्रतीक है इसके साथ ही आज मा लक्ष्मी की पूजा राधना करने का विधान है चलिए अब आज का राशिफल जान लेते हैं कि आज का दिन आप के लिए कैसा रहने वाला है राशी के शिर्वांत मेश राशी से करती हूँ मेश राशी का कैसा रहेगा आश का दिन चलिए जान लेते हैं आश के दिन अपने काम को सिद्ध करने का प्रियास करेंगे आपको काबलियत के मुताबिक सफलता हासिल नहीं होगी मन में थोड़ी निराशा के भावुत्पन हो सकते हैं शरील में थोड़ी धकान भी महसूस हो सकती है तका इसमें थोड़ी वृधी भी हो सकती है कीमती वस्तू को समहाल कर रखने की सलह दी जाती है आज के दिन आपका कोई कीमती समान हो सकता है चलिए जानते हैं व्रिश्यव राशी का हाल कैसा रहेगा व्रिश्यव राशी के जातकों का आज का दिन आज के दिन अपनी कारे शेली में कुछ बदलाब का विचार बना सकते हैं कहीं से कोई अच्छी खबर सुनने को मिल सकती है बकाया धन राशी वापस मिल सकती है किसी पुराने मित्र से आज मुलाकात होगी घर के बड़े आप से प्रसन रहेंगे चलिए जानते हैं मिधुन राशी का हाल कैसा रहेगा मिधुन राशी के जातकों का आज का दिन आज के दिन इस्तिया नियंत्रन से बाहर जा सकती है मेडिकल फिल्ड से जुड़े लोगों के लिए दिन थोड़ा तनाप पुर्वक रह सकता है मन में गलत खयालों का डेरा रहेगा जवाब विवाद का कारण बन सकती है पिता की सेहत का खास ध्यान रखे चलिए दोस्तों जानते हैं करक राशी का हाल कैसा रहेगा करक राशी के जातकों का आज का दिन आज के दिन लव लाइफ बेहती रोमेंटिक रहने वाली है जीवन साथ ही आपकी जरूरतों का खयाल रखेगा मान सम्मान में व्रदी होगी पुराने फिल्म या सीरिल्स को देख कर आप खुश होंगे आतम विश्वास में कुछ कमी रहेगी अपने सईयोग्यों को विश्वास में ले पाएंगे चलि जानते हैं सिंग राशी का हाल कैसा रहेगा सिंग राशी के जातकों का आज का दिन आज के दिन आपके स्थियों में कुछ परिवर्टन हो सकते हैं सिर्दत की दखलीफ हो सकती है रिसर्च से जुड़े लोगों के लिए दिन बहुत ही शुब है बुरे सपनों से परिशान हो सकते हैं तन आप से बचनी का प्रयास करें चली जानते हैं कन्या राशी का हाल कैसा रहेगा कन्या राशी के जातकों का आश का दिन आज के दिन मित्रों का सयोग मिलने का पूर्ण असार है आर्थि के सथी में सुधार होगा करियर में बहतर आप्शन मिलने के योग बन रहे हैं आपकी परतिष्ठा में व्रदी होगी, महिलाओं के लिए दिन काफी शुब रहने वाला है चलिए दोस्तों जान लेते हैं तुलाराशी का हाल, कैसा रहेगा तुलाराशी के जातकों का आज का दिन आज के दिन आपकी वाणी में हस्से होगा, रोजगार में अच्छी सफलता मिलेगी पुराने रिष्टेदारों से मुलाकात होगी, माता के स्वास्त की चिंता सताएगी उच्च अधिकारी आपकी काफी मदद करेंगे चलिए दोस्तों जानते हैं वरिष्चिक रासी का हाल कैसा रहेगा वरिष्चिक रासी के जातकों का आज का दिन आज की दिन पढ़ाई में मन लगने वाला है, यात्राओं को टालना उचित रहेगा, समस्याओं का सामना करना पढ़ सकता है सोशल मीडिया में खासे सकरी रहेंगे कई सारे विचार एक साथ उत्पन होंगे चलिए जानते हैं धनूराशी का हाल कैसा रहेगा धनूराशी के जातकों का आज का दिन आज के दिन मेहनत के अनुपात में लाब कम मिलेगा घर के लोग ही आपका विरोध कर सकते हैं परिवार में कुछ तनाब हो सकता है धन को लेकर नुकसान झेलना पड़ सकता है आपकी लापारवाही आज आप पर बहुत ही भारी पड़ने वाली है चलिए दोस्तों जान लेते हैं मकर राशी का हाल कैसा रहेगा मकर राशी के जातकों का आज का दिन आज के दिन कर्यर में अच्छी उन्नती हो सकती है वियापार में तनाब की स्थियां समाप्त हो सकती है दाम पत्ते सुक में बड़ोतरी होगी जिद्धी बिभार से बचनी का प्रियास करें घरम करम के लिए दिन बहुत ही अनुकूल है चली जानते हैं कुम राशी का हाल कैसा रहेगा कुम राशी के जातकों का आज का दिन आज के दिन मनुरंचन में अतरिक्त वै हो सकता है मानसिक रूप से थोड़े परिशान रहेंगे शरीर में आलसे की मात्रा बढ़ सकती है जीमेदारियों का बोच आप पर बढ़ेगा घरमी शान्ती का वातावरण रहेगा चली दोस्तों जानते हैं मीन राशी का हाल कैसा रहेगा मीन राशी के चातकों का आज का दिन आज के दिन कई दिनों से यदी किसी समस्या से जूञ रहे हैं तो उसका सामधान मिलेगा जोकीम भरे कारियों से बचें लब लाइफ में अहंकार को ना ने दें आतम विश्वास से भरपूर रहेंगे अन्यतिक गतिवीधियों से बचें जोतिश करना के अधार पर आपको यह जानकारी दी गई है गृहनक शत्र में बदलाब से राशी फल में भी बदलाब हो सकते हैं यह राशी फल पूर्वानुमान पर अधारी भविष्यवाणी है व्यक्ति के करम के अनुसार भी राशी फल में परिवरतन होता रहता है ऐसे में आप हमेशा करमशील बने रहें आशा करती हूँ आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी दोस्तों इस तरह की औरने वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल की डेस्वोट अत्वा प्ली लिस्ट पर जाएं और अपनी राशी अनुसार वीडियो जरूर देखें तो दोस्तों आपको ये जानकारी कैसे लगी लाइक कमेंट और शेयर कर हमें ज़रूर बताइए अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें मताराने की क्रिपास से आपके चहरी पर हमेशा मुस्कान बनी रहें आप सब रिवार स्वस्त एवं सुखी रहें आप सभी के प्यार और स्नहे के लिए मैं आपको हिर्दे से धन्ने बात करती हूँ आप लोग इसी तरह हमारे साथ जुड़े रहें इनी शुब कामनाओं के साथ मैं आप से विदा लेती हूँ नमस्कार जै श्री राधी